नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, जिसे अंग्रेजी की भाषा में business management बोला जाता है। अभी आप शब्द पर मत जाइए, ये मूल रूप से होगा कि आपको अपना business किस तरीके से मैनेज करना है, उसका प्रबंधन करना है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। मैं एक छोटी सी कहानी आपको सुनाना चाहता हूँ। एक मेरे मित्र थे, वो बंगाल से थे और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बंगालियों को मछली बहुत पसंद है। उनकी नई नई शादी हुई थी। आ, उनकी जब नई शादी हुई तो उनके घर में दो तीन दिन के बाद उनकी पत्नी ने उनके लिए मछली बनाई। वो जो मछली बनाई उसका उनने आगे का हिस्सा काट दिया। आ, जब बाकी का हिस्सा काट दिया और जब वो खाने बैठे तो उन्हें थोड़ा अजीब लगा, लेकिन उन्हें चावल के साथ में मछली को लेके और खा लिया। दो तीन चार दिन के बाद फिर से जब घर में मछली बनी तो फिर से आगे का मुंह का हिस्सा कटा हुआ था। तो इस बार उन्होंने अपनी पत्नी से पूछा कि आपने क्यों उसको मछली के आगे के हिस्से को क्यों काट दिया? तो उनकी पत्नी ने बताया कि मेरे माँ तो इसी तरीके से बनाती है, इसी वजह से मैंने उसको आगे से काट दिया। उन्हें आश्चर्य हुआ क्योंकि उनके घर में इस तरीके से मछली नहीं बनाई जाती थी। खैर, अब उनकी आदत हो चुकी थी, दो तीन चार महीने बीत गए, उनकी पत्नी उसी तरीके से आगे से मछली का मुंह काट देती है और वो बनता रहता था। दुर्गा पूजा का टाइम आया। जैसा हम जानते हैं दुर्गा पूजा के टाइम पे बंगाली सभी जो हैं वो अपने घर जाते हैं, हम सभी घर जाते हैं, पर बंगालियों के लिए खास तौर से ये बहुत बड़ा त्यौहार होता है तो वो घर जाते हैं। जब वो अपने ससुराल गए तो वहाँ उनकी सास ने जो बनाया मछली उसका भी मुंह आगे से कटा हुआ था। तो उन्हें ये बात फिर से याद आई, तो उन्हें अपनी सास से पूछा कि आपने इसकी मछली का मुंह आगे से क्यों काट दिया है? तो उन्होंने बोला हमारे यहाँ तो ऐसे ही बनती है, मेरी माँ भी इसी तरीके से बनाती थी। तो उनको बहुत आश्चर्य हुआ कि बाकी जगह तो हमने इस तरीके से कटते हुए मछली का मुंह नहीं देखा जब मछली बनाई जाती है, ये ऐसा क्यों करते हैं? तो उन्होंने सोचा कि एक काम करते हैं, जो उनकी नानी माँ थी, उनकी पत्नी की नानी माँ थी, उनकी वो जिंदा थी, उनके पास जाते हैं और उनको भी मिलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा इनके यहाँ क्यों बनता है। उनकी नानी जो थी वहाँ से सत्तर अस्सी किलोमीटर दूर रहती थी। ये लोग गाड़ी करके वहाँ गए। उनकी नानी की उम्र हो चुकी थी, थोड़ा ऊंचा सुनती थी, इन्हें बड़े मुश्किल से उनको समझाया। तो नानी को समझ में आया कि वो पूछ रहे हैं कि आगे से मछली का मुँह क्यों काट देते हैं। तो उनकी नानी अंदर कमरे में गई, वहाँ से एक टूटा हुआ पतीला लेकर आई, टूटा हुआ पैन लेके आई और उन्हें दिखाया कि वो पैन जो था वो साइड से कटा हुआ था। उन्होंने बताया कि पहले पुराने ज़माने में पैसे कम होते थे, लोगों के पास दो तीन पैन नहीं होते थे, एक ही पैन होता था। तो जब उसमें वो मछली रखती थी तो आधा हिस्सा जहाँ टूटा हुआ है वहाँ से मछली झूल जाती थी और चूल्हे में आग से वो जल जाती थी, तो वो पूरी मछली स्वाद खराब हो जाता था। इस वजह से वो उतना हिस्सा मछली का वो काट देती थी। आप शायद कहने का सार समझ गए होंगे कि जिस तरीके से चीज़ें करी जा रही हैं, हो सकता है वो सही हो, हो सकता है वो गलत हो। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जिस तरीके से चीज़ें करी जा रही हैं उस पर हम सवाल रखें, लॉजिकल सवाल रखें, उसको समझने की कोशिश करें कि जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, उसके फ़ायदे और नुकसान क्या हैं। तो आप अपने आसपास अपने पिताजी को, अपने माताजी को, सबको देखते होंगे कि लोग हैंडलूम का काम कर रहे हैं, कुछ लोगों के business भी हो गए हैं, किस तरीके से वो कर रहे हैं। उन सब तरीकों को आप सवाल करना शुरू करिए, देखना शुरू करिए कि इसको हम इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं, इसमें हम सुधार कैसे ला सकते हैं। इस वीडियो श्रृंखला में हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो के माध्यम से हम business management के बारे में बात करेंगे, जिसमें बहुत सारी छोटी-छोटी गलतियां जो हमारे बुनकर दोस्त कर जाते हैं, उन गलतियों को दूर कैसे किया जाए, उनको हम देखने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।